आप हमें इंसान समझते हैं ना तो हमें ह्यूमन राइट्स भी देने चाहिए आप लोगों को।
तीन ट्यूबवेल इस कॉलोनी को लगते हैं और पानी चलता है, हमारा पानी बंद कर दिया गया है।
हम तो यहाँ पे इस तरह रह रहे हैं जिस तरह बस माल मवेशी नहीं होते पाकिस्तान में।
सिर्फ झाड़ू की एप्लीकेशन पे लिखा होता है झाड़ू की ड्यूटियों पे कि गैर मुस्लिम आके तो ड्यूटी ले सकता है। तो क्या हमें दूसरी ड्यूटियाँ हमें लड़ती हैं झगड़ती हैं, ये हम कर नहीं सकते? या हमारे पास फैले नहीं है, हमारे पास स्टडी नहीं है, अच्छी से अच्छी हमारे पास क्वालिफिकेशन है, हमारे लिए क्या किया जाता है?
खान साहब ने कहा जी मैं तो एक झोंपड़ी भी नहीं छोड़ूंगा गवर्नमेंट की जगह पे।
मसीह में सबको सलाम सलाम पाकिस्तान में हूँ का मेज़बान साजिद गौरी। आप देखें प्रोग्राम मेरा शहर मेरे लोग। नाज़रीन, मेरा शहर मेरे लोग, हम National News के प्लेटफार्म पर ये प्रोग्राम करते हैं जहाँ पर हम क्रिश्चियन कम्युनिटी के इलाकों में जाते हैं और वहाँ के मसाइल को जो है पार्लियामेंट तक और दूसरे जो अदारे हैं गवर्नमेंट के वहाँ तक लेके जाते हैं कि यहाँ पर जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी की जो कॉलोनी है वहाँ पर ये मसले मसाइल हैं, साफ़ पानी नहीं मिल रहा, सड़कें ख़राब हैं और जो घरों के जो हैं मालिकाना हकूक़ हैं वो नहीं मिल रहे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इस्लामाबाद के अंदर और रिमशा कॉलोनी है। नाज़रीन, आप देख सकते हैं सारे लोग जो इस वक्त जोक द जोर इकट्ठे हो रहे हैं क्योंकि National News की टीम जो है इससे इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है और रिमशा कॉलोनी के अंदर मैं मौजूद हूँ। और यहाँ पर पिछले दिनों वाक़या हुआ जो कि सीडीए की जो अथॉरिटी है इस्लामाबाद की, उन्होंने यहाँ पर कुछ एक दो चर्च हैं उनको मिसमार किया और एक दो घर हैं उनको मिसमार किया और उनका ये कहना है कि ये लोग नाजायज़ बैठे हैं, लेकिन ये लोग नाजायज़ नहीं बैठे। मैंने यहाँ पर आया जब इस्लामाबाद के अंदर और इस कॉलोनी में जब आया तो यहाँ पर मैं हिस्ट्री जब पढ़ देखी, इनसे लोगों से पूछी तो ये पता चला कि ये जो जगह है ये मिशन की जगह है, मिशन की प्रॉपर्टी है। और लोगों से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारे साथ ही इस्लामिक यूनिवर्सिटी है और वो हिंदू प्रॉपर्टी है, लेकिन जहाँ पर हम बैठे हैं ये मिशन की प्रॉपर्टी है। और देखा जाए तो मिशन की प्रॉपर्टी के ऊपर अगर क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग ही रह रहे हैं तो किसी की अथॉरिटी नहीं है कि वो उनको वहाँ से उठा सके। लेकिन जो ज़रूरियाती ज़िंदगी की जो सहूलतें हैं वो देना जो है मौजूदा गवर्नमेंट का काम है, जिसमें वफाकी गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट। और मेरा ख्याल है कि जहाँ पर जितने भी ये क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो लोग हैं यहाँ पर कुछ तकरीबन चार हज़ार के करीब घर है और कुछ तकरीबन छः सात हज़ार लोग यहाँ मौजूद हैं। और मैं अभी जो हैं लोग काफ़ी इकट्ठे हो चुके हैं, मैं इनसे पता करता हूँ कि इनके क्या मसाइल हैं और सीडीए जो है वो क्यों इनको यहाँ से उठाना चाह रही है। तो मैं यहाँ पर सिस्टर एक मौजूद हैं। सिस्टर जी आइए ज़रा। सिस्टर जी ये बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, क्योंकि आपने ही हमें सबसे पहले जो कॉल भी की थी और वीडियो भी दी थी कि ये देखें यहाँ पर हमारे जो है घरों को मिसमार किया जा रहा है और यहाँ से उठाने के लिए हमें कहा जा रहा है, तो क्या वजह है, क्यों जो है यहाँ की जो अथॉरिटी है लोकल गवर्नमेंट वो आपको यहाँ रहने क्यों नहीं दे रही?
दरअसल भाई ये है कि लोग जो हैं वो अभी परेशान है, ये हकीकत है। मैंने जो आपको वीडियो भेजी थी वो हकीकत है और लोग खौफ हरास का शिकार हैं। इस वक्त लोग सुबह काम पे जाते हैं, शाम को जब घर आना होता है उनको ये होता पता नहीं जाएंगे तो क्या होगा। कभी कहा जा रहा है ये ग्रीन बेल्ट है, तो कभी कहा जा रहा है कि ये यहाँ से टेंथ एवेन्यू होगा, कभी कहा जा रहा है कि आर्मी यहाँ से रोड का अपने लिए स्पेशल लेके जाना चाह रही है। तो अफवाहें भी कह सकते हैं और कुछ हकीकत है कि जब घर गिराए गए तो पता चला कि इसमें हकीकत तो है।
ठीक है, ठीक है,
अभी तक इसका कोई हल नहीं निकला। आ, हाँ, लाइट के लिए हमने कहा कि हमें बुनियादी सहूलतें दी जाएँ, उसके लिए थोड़ा सा कुछ काम हुआ है लाइट के ऊपर।
ठीक है। वो किस तरह हुआ है?
जी, वो आज से जब मियाँ साहब की हुकूमत थी तो लास्ट टाइम में मियाँ साहब ने अप्रूव किया था कि इनको जो है ना बुनियादी सहूलतें दी जाएँ। उसके बाद फिर वो नाअहल हो गए, खाकान अब्बासी साहब आ गए, डेवलपमेंट पे चीफ जस्टिस ने बैन कर दिया। जब उन्होंने बैन किया उसके बाद खान साहब की हुकूमत आ गई। खान साहब ने कहा जी मैं तो एक झोंपड़ी भी नहीं छोड़ूंगा गवर्नमेंट की जगह पे। भाई हम लोग झोंपड़ी, हमारी झोंपड़ियाँ आपको नज़र आ रही हैं, आप 500 किनाल पे घर बना के बैठे हैं, इनलीगल है ना, कोई लीगल तो नहीं है, वो आपको नज़र नहीं आ रहा अपना घर बनी गाला। तो ये कहा हमारी झोंपड़ियाँ गिराने के लिए वो तैयार था। अब जब उसकी हुकूमत गई है तो अल्लाह का शुक्र किया कि खुदा उनका कि ये हमारी हुकूमत नून लीग की आई है, तो वो हमें उम्मीद है कि हमें वो बुनियादी सहूलतें भी देंगे और हमारे घरों को वो एन ओ सी भी देंगे।
अच्छा, जिस तरह वो आपने बताया मुझे कि एक एप्लीकेशन हुई जिसके ऊपर मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने साइन भी किए कि आपको बुनियादी हकूक़ दिए जाएँ, तो वो एप्लीकेशन आपके पास दोबारा, आपने दोबारा उसके लिए अप्लाई किया था उसी एप्लीकेशन को?
जी मैं जी
क्योंकि इस वक्त नून लीग के ही प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ।
जी जी मैंने वही जो उन, उनके से पहले जो लेटर इशू हुए थे वो मार्क हुई थी एप्लीकेशन ना, तो वही साथ लगा के एक नई एप्लीकेशन दे के मैंने वो दी है, तो शुक्र है खुदा उनका कि वो हो गया है।
हम्म, ठीक है,
जी, ऊपर मिनिस्टर से लेकर नीचे वो आइस्को चीफ और डायरेक्टर ऑपरेशन तक आ गए हैं।
यानी कि आप कह सकती हैं कि यहाँ पर इस वक्त बिजली जो है फ़आल होने वाली है। अब खुदा करे कि नून लीग की गवर्नमेंट वफाक में रहे, वरना ये ना हो कि उनकी गवर्नमेंट भी चली जाए तो ये फिर आपका जो मसला वहीं पर रह जाए।
नहीं, हम पूरी उम्मीद है कि वो हमें बल्कि हम हम इससे बात पे भी यकीन कर सकते हैं कि वो हमें मालकाना हकूक़ देंगे।
ठीक है।
जी, और हम लोग परेशान, हमारे पास डिस्पेंसरी नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं, बड़ी दूर स्कूल जाते हैं, स्कूल नहीं है, किसी किस्म की कोई बुनियादी सहूलत नहीं है। तो मेरी हुकूमत के साथ साथ अपने जो ह्यूमन राइट्स के जो लोग हैं उनके साथ आगे भी अपील है कि मेरे लोगों के साथ तआवुन किया जाए।
यहाँ पर हम कुछ और भी ख़वातीन हमसे पूछेंगे कि इस वक्त जो बुनियादी सहूलतें हैं उसमें पानी भी शामिल है। तो सिस्टर जी, पानी कैसे मिल रहा है आपको यहाँ पर?
ਪਾਣੀ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਮੁੱਲ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ।
वो कैसे?
ਉਹ ਬੋਰ ਕਰਾਇਆ ਹੋਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਮੁੱਲ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ठीक है,
ठीक है, पैसे देते हैं पानी भराते हैं, ਤੇ पानी नहीं, प- पैसे नहीं देंगे तो पानी कैसे भराएंगे? ਸਾਨੂੰ कोई सूरत हाल, कोई चीज़ नहीं मिल रही। हाँ।
अच्छा, तो यहाँ पर नज़दीक वो ट्यूबवेल भी वगैरह भी नहीं है यहाँ पर?
नहीं, दूर दूर है।
जी सिस्टर बताइएगा यहाँ पे ट्यूबवेल वगैरह हैं साइडों पे?
भाई एक ट्यूबवेल इधर है, एक आगे है, तीन ट्यूबवेल इस कॉलोनी को लगते हैं और पानी चलता है, हमारा पानी बंद कर दिया गया है।
अच्छा।
हमें कोई सहूलत नहीं मिलती। ये कॉलोनी भी अभी कह रहे रोड, अभी उन्होंने कुछ नहीं हमें बताया कि हम इसे गिरा रहे हैं या आपको उठाएंगे, ये अभी हमारे तक बात नहीं पहुंची।
ठीक है।
ये लोग खुद आते हैं और खुद ही कहते।
अच्छा, मैंने सुना यहाँ पर कोई जहाँ पर कुछ लोगों ने जो बोर किया हुआ है वो बिजली महंगी है, पेट्रोल महंगा है, जिसकी वजह से एक आठ घंटे मिनट के सौ रुपये ले रहे हैं।
तो भाई उन्होंने पाँच लाख रुपया, छः लाख रुपया बोर का दिया है, दो ढाई लाख का जनरेटर लिया है, तो तेल डलेगा तो पानी निकलेगा ना।
ठीक है। ठीक है।
तो हम फिर चार पाँच हज़ार रुपया देते हैं, इतना तेल महंगा है, क्या करें हम?
ठीक हो गया।
ये हमारी मजबूरी है ना, बच्चे तो पालने हैं ना।
ठीक है। नाज़रीन हम सुन सकते हैं कि यहाँ पर जो मसले मसाइल चल रहे हैं कि ज़रूरत के लिए जो पानी इस्तेमाल हो रहा है वो भी जो यहाँ पर कुछ लोगों ने बोर करवाया, बाकी ज़ाहिर से मजबूरी है कि पाँच छः लाख रुपए लगा कर बोर करवाया, फिर जनरेटर लगाते हैं और पेट्रोल भी महंगा चल रहा है और उसकी वजह से जब थोड़ी देर के लिए जब बिजली का चला कर पानी को लेते हैं तो उसके लिए फिर लोगों से पैसे भी लेते हैं, लेकिन पानी भी मिल जाता है। तो कुछ लोग भी यहाँ मौजूद हैं। सर आइए। अच्छा, आप क्या चाह रहे हैं कि मौजूदा गवर्नमेंट से आप कुछ पैगाम देना चाह रहे हैं कि बुनियादी सहूलतें आपको मिलनी चाहिए?
हाँ जी, मिलनी चाहिए जी, हर किस्म की बुनियादी सहूलतें जो है वो तो होनी चाहिए।
अच्छा।
तो इधर बुनियादी सहूलत कोई है नहीं है, ना इधर बिजली है, ना पानी है, ना सुई गैस है, कुछ भी नहीं है।
ठीक है। ठीक है। अच्छा, आपके पास कब्रिस्तान है, है यहाँ पे?
हाँ जी, कब्रिस्तान है तो सही है, लेकिन वो जगह कम है, बहुत कम जगह है।
जगह कम है।
हाँ जी, कम, हाँ जी।
ठीक है। आप कुछ बोलेंगे? आप आप बोलेंगे?
सर बात इतनी सी है कि जहाँ पे इंसान रहते हैं ना वहाँ पे ह्यूमन राइट्स भी देने चाहिए। अब यहाँ पे ह्यूमन राइट्स ही नहीं है सर। बिजली की बात की जाए तो बिजली नहीं, हमें छः साल हो गए हमें यहाँ रहते हुए, हम लोगों ने बिजली नहीं देखी सर। हम बाहर जाते हैं हमें अच्छा लगता है सर, हम बाहर बिजली देखते हैं, पानी हमारे पास यहाँ पे नहीं है, पानी ऊपर सरकारी खुलता है। अगर हम बात करते हैं कि हम घरों में पाइप लगा देते हैं तब भी यहाँ पे पुलिस आके हमें तंग करती है, ये अच्छी बात नहीं होती सर। अगर आप हमें इंसान समझते हैं ना तो हमें ह्यूमन राइट्स भी देने चाहिए आप लोगों को। आप लोगों ने हमें इंसान ही समझा हुआ, ऊपर से फिर ये क्या नाम है, क्या और बात
अगर आप वफाक के अंदर रह रहे हैं, वफाक में ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्ट्री भी हैं, कुछ अदारे भी हैं, तो आप वहाँ पर जाएं, अपनी एप्लीकेशन लेके जाएं ताकि वो जो अदारे बने वो आपके लिए बात कर सकें।
सर कोई बात नहीं करता, हमारी हमारी तो चलती ही नहीं है। और सर जी जहाँ पे बंदे को बिजली और पानी नहीं दी हुई, हमें इंसान ही नहीं समझा, हमारी बात कौन सुनेगा? हमारी तो कोई बात ही नहीं सुनता। हम तो यहाँ पे इस तरह रह रहे हैं जिस तरह बस माल मवेशी नहीं होते पाकिस्तान में, ये उस तरह रहलाते हैं हम लोगों को यहाँ पे।
हमारे यहाँ पे एक और नौजवान मौजूद है, हमसे पूछेंगे कि आप मौजूदा गवर्नमेंट से क्या अपील करना चाह रहे हैं?
देखिए सर, हम क्रिश्चियन कम्युनिटी हैं, इधर सारे टोटली जो है तीन हज़ार से ऊपर घर रह रहे हैं क्रिश्चियन के। तो हम दूसरे इलाकों में जाते हैं, आई नाइन की तरफ जाते हैं तो उधर सारी बुनियादी सहूलतें मौजूद हैं। वहाँ पे उन्होंने फ़िल्टर लगाए हुए हैं, ऊपर स्पेशल लिखा होता है कि ये फ़लाना एम एन ए हमारे फ़िल्टर जो है इस बस्ती को जो है दिया हुआ है, पानी दिया हुआ है, सप्लाई दी हुई है। तो क्या हमारे इधर क्रिश्चियन कम्युनिटी में कोई इधर लगा हुआ है? जब हमसे वोट लेने होते हैं तब ये जाके मुँह छुपा कर बैठ जाते हैं और हमें धक्के दे देते हैं, ऑफिस में भी नहीं जाने देता। मैं आज से तकरीबन तीन तकरीबन तीन मंथ से मैं धक्के खा रहा हूँ ड्यूटी के लिए, ड्यूटी के लिए कि मुझे ड्यूटी दे दिया, लेकिन अभी तक मुझे ड्यूटी नहीं दी गई। और देखते हैं ऊपर देखते हैं ये क्रिश्चियन कम्युनिटी है, ये क्रिश्चियन है, ऊपर पढ़ते ही कल्चर पकड़ते आपको हम बता देंगे फ़ोन करके ये आपकी सीवी हमने रख ली है। क्या हमें इधर पाकिस्तान में रहते हुए क्रिश्चियन के हकूक़ हमें मालूम नहीं है? क्या क्रिश्चियन हमें हकूक़ दे रहे हैं? क्रिश्चियनिटी के हकूक़ हमारे पास है ही नहीं है। हम इबादत करते हैं तो तब भी हमें डर लगता है कोई हमें पर बुलडोज़र ना चला दे, ये बस्ती ना गिरा दे। और जहाँ पे ये आ, मैं मज़हब के ख़िलाफ़ बिल्कुल बात नहीं कर रहा, लेकिन जहाँ पे ये मुस्लिम लोग, अगर आप हमारे भाई हैं, आप हमें पनाह दें। आपने कुरान पाक में भी लिखा हुआ है कि जहाँ पे आपके गैर मुस्लिम रहते हैं उनकी पनाह गाँव, उनकी इबादत खानों की हिफाजत करो। क्या आप हमारी इबादत खानों की हिफाजत करते हैं? आप तो मसमार करते हैं। आप तो छोटा सा एक गुंबद रख के बैठ जाएँ तो वहाँ पे पक्की मस्जिद हो जाती है। हमारे इतने बड़े चर्च होते हैं वो मसमार किए जाते हैं। क्या हमें ये राइट दिए जा रहे हैं? हमें तो पानी की सहूलत नहीं दी जा रही, हम बिजली से तरसे हुए हैं, हमें ड्यूटियाँ नहीं दी जा रही। हाँ, ये कौन सा हुकूक है, ये कौन सा पाकिस्तान? ये कायदे आज़म ने जो हुकूमत लेके आया था, जब उसने पाकिस्तान बनाया था, ये वो वाला पाकिस्तान है। तब तो जनरल कर्नल जो थे वो क्रिश्चियन थे। अभी कोई है, अभी कोई है क्रिश्चियन जनरल जो हम सदर आ सके? इन्होंने तो लिख ही दिया हुआ है कि क्रिश्चियन कोई अच्छी पोस्ट पे नहीं जा सकता। ये हमारा पाकिस्तान है। सिर्फ झाड़ू की एप्लीकेशन पे लिखा होता है, झाड़ू की ड्यूटियों पे कि गैर मुस्लिम आके तो ड्यूटी ले सकता है। तो क्या हमें दूसरी ड्यूटियाँ हमें लड़ती हैं झगड़ती हैं, ये हम कर नहीं सकते? या हमारे पास फैले नहीं है, हमारे पास स्टडी नहीं है, अच्छी से अच्छी हमारे पास क्वालिफिकेशन है, हमारे लिए क्या किया जाता है पाकिस्तान में? बताएं आप हमें बताएं। यह हमारा मुल्क है, हमने जीता है, अपना खून बहाया है, हमारे बाप जदाद ने अपना वोट डाल के इस हुकूमत को, इस मुल्क को वजूद में लेके आए हैं। तो ये हमें वजूद दे रहे हैं, ये हमारा वजूद है, ये हमारा हकूक है। हमने पाकिस्तान को बनाया, हम एक पाकिस्तान का पिल्लर हैं, पाकिस्तान मसीही पिल्लर हैं हम। और ये पाकिस्तान का मसीही पिल्लर अगर निकल जाए तो ये पाकिस्तान कुछ भी नहीं है। मैं ये समझता हूँ और सोचता हूँ कि हमारे बिना कुछ भी नहीं है पाकिस्तान। हमने खुद अपने खून बहा कर बनाया है।
नाज़रीन, आप सुन सकते हैं कि ये बच्चा जिस तरह पहले एक लड़के ने स्पीच की, बड़ी अच्छी स्पीच की, इसने भी यही कहा कि हमारी मसीही कौम पाकिस्तान के सतून है एक, जिसके ऊपर पाकिस्तान मौजूद है। मेरा ख्याल है इस सतून को बहाल करने के लिए इनके हकूक़ देना ज़रूरी है। जी, हमारे साथ यहाँ के रिमशा कॉलोनी की पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा मौजूद हैं, हम इनसे पूछेंगे कि इस वक्त जो है मौजूदा सहूलतें जो इस वक्त रिमशा कॉलोनी में नहीं मिल रही, तो इसके हवाले से आप मौजूदा गवर्नमेंट को पैगाम देना चाह रहे हैं?
हम जी गवर्नमेंट को प्रोग्राम ये देना चाहते हैं कि पैगाम कि हमारी जितनी मसीह बरादरी है, वोट तो सबका हक बनता है, जो काम करेगा गरीबों का, गरीबों गरीबों की मुश्किल हल करेंगे। पानी और बिजली, इधर कोई डिस्पेंसरी नहीं है, रात को कोई बीमार हो जाता है, गरीब आदमी टैक्सी नहीं ले सकता उस वक्त, बड़ी परेशानी होती है जी। पानी नहीं है हमारी आबादियों में आता, पानी बंद कर देते हैं बिल्कुल। पानी तो मिलना चाहिए, इस हुकूमत में भी हमें पानी ना मिले तो हमें बड़ी मुश्किल सी महसूस होती है गरीब आदमियों को। तो जनाब पानी होना चाहिए। पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਵੇ ਦੋਵਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਕੱਚੀਆਂ ਆਬਾਦੀਆਂ ਲਈ। ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਆਬਾਦੀਆਂ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਸੀਹੀਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜਨਾਬ। ਸਾਡੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਇੰਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਲਾਈਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਨਾਜ਼ਾ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੱਪ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਕਦੀ ਕੋਈ ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ ਦੁਆਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਉੱਚੀ, ਹਾਂਜੀ, ਕੋਈ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ ਇੰਨੀ, ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੀ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਐਡੀ ਕੋਈ।
नाज़रीन सुन सकते हैं ये हमारा क्रिश्चियन कम्युनिटी का नौजवान है और नौजवान नस्ल है और जिस जगह पर ये रह रहे हैं और ये इस वक्त इसके जहन में ये आना चाहिए कि इसे तरक्की करनी है, काम करना है और अपने जो है आने वाले वक्त को संवारना है। बाहर के इलाकों में जाता है और वहाँ पर पानी भी मौजूद है, बिजली भी मौजूद है, लेकिन जब अपने घर में वापस आता है तो ना वहाँ पर बिजली है, ना पानी है और ना गैस है। और ह्यूमन राइट्स की बात कर रहा है और मेरा ख्याल है कि ह्यूमन राइट्स के जो अदारे हैं वफाक के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, उन अदारों को इन सोसाइटियों में जाना चाहिए, इस कॉलोनियों में जाना चाहिए, ना कि उनको मिसमार करवाना चाहिए, बल्कि जो अदारे ऐसी कॉलोनियों को मिसमार करते हैं उनके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। और ये कॉलोनियाँ वो वाली कॉलोनियाँ हैं जो क्रिश्चियन कम्युनिटी की मिशनरी प्रॉपर्टी है, उसी के ऊपर बैठे हुए हैं, ना कि दूसरी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर। और मेरा ख्याल है कि अगर मेरी प्रॉपर्टी है या मेरे ख़ानदान की प्रॉपर्टी है या मैं बीइंग क्रिश्चियन मेरे मिशनरी प्रॉपर्टी है मिशनरी अदारों की, तो मेरा राइट है कि मैं वहाँ पर रह सकूँ, वहाँ पर बैठ सकूँ, वहाँ पर खा सकूँ। लेकिन अगर वही राइट्स मसीह कौम से छीन ले जाएंगे तो फिर वो राइट्स कौन देगा? कौन से अदारे हैं जिनको फिर बनाने की ज़रूरत है?
अगर अदारे बनेंगे तो मेरे ख्याल फिर इनको राइट्स मिलेंगे। तो जो अदारे इस वक्त मौजूद हैं वो क्यों नहीं दे रहे? ये एक सवालिया निशान है रिमशा कॉलोनी के सारे रहायशियों का कि हमें हमारे राइट्स चाहिए जो हमें मिलने चाहिए, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी हैं। जब वोट की बारी आती है तो वो लोग यहाँ पर आकर वोट लेके जाते हैं, तो लेकिन जब राइट्स की बारी आती है तो कहते हैं कि आपको राइट्स नहीं मिलेंगे। जिस तरह ये बच्चा भी कह रहा है कि हमें लग रहा है भेड़ बकरियों की तरह रखा हुआ है। हम इंसान हैं, ये इंसान है, ये बच्चे इंसान हैं यहाँ पर, इनको इनके राइट्स मिलने चाहिए। क्या वजह ये तो नहीं कि ये क्रिश्चियन कम्युनिटी के बंदे हैं, मसीही कौम के बंदे हैं, इसीलिए इनको राइट्स नहीं मिल रहे? लेकिन नहीं, इनको राइट्स मिलने चाहिए। मैं यहाँ पर ह्यूमन राइट्स के जितने भी अदारे हैं वफाक में, इस्लामाबाद के अंदर, उनसे अपील करूँगा, वफाकी गवर्नमेंट से अपील करूँगा, अखलाकी तौर पर इनको इनके राइट्स दें, वरना ऐसे नौजवान मेरा ख्याल है ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकेंगे। अगर ये कामयाब होंगे तो मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन नहीं होगा। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। मुझे और कैमरामैन तारिक प्यारा को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।